नमस्कार सभी को, राम राम। अखनूर से एक जो है बड़ी दुखद समाचार है। दुखद समाचार ये है कि हमारा राष्ट्रीय पक्षी मोर, उसे जो है चार लोगों ने शिकार के दौरान जो है मार दिया, जिसके बाद अखनूर के अंदर जो है उन चारों के खिलाफ जो है एफआईआर दर्ज हो चुकी है और उन चारों को जो है हिरासत में ले लिया गया है। उनसे एक वेपन भी बरामद हुआ है। जानवरों के ऊपर अत्याचार जम्मू के अंदर, कभी आपको खबर किसी और इलाके से आती है और कभी किसी इलाके से। इस बार ये खबर जो है अखनूर से आई है, वो भी हमारे राष्ट्रीय पक्षी मोर को मारने की खबर। ये कुछ लोग शिकार करने गए हुए थे और उन शिकारियों ने वहाँ पर इस मोर को जो है अपना शिकार बनाया। चारों लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार कर ली। इन चारों लोगों का नाम है इशफाक अहमद, सफदर हुसैन, मोहम्मद फारूक, मोहम्मद तजीम। ये चारों जो हैं पुंछ के रहने वाले हैं और इनके ऊपर एफआईआर नंबर 6/2022, under section 9/51 Wild Life Act, 3/25 Arms Act, 429/34 IPC के तहत जो है पुलिस स्टेशन अखनूर में इनके खिलाफ केस दर्ज हुआ है। मैं आपको बता दूं, जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसके तहत ये नॉन बेलेबल जो है ऑफेंस है और इसके अंदर कम से कम 3 साल की सज़ा जो है इनको हो सकती है और उसके साथ साथ 25,000 रुपये का जो है जुर्माना भी हो सकता है। ये एक ऐसा क्राइम है जो कि जानवरों के खिलाफ अगर देश के अंदर बढ़ रहा है तो ये खबर जम्मू के अखनूर इलाके से आई है और देश के राष्ट्रीय पक्षी मोर को मारने की इन चारों ने जो है हरकत की है। ये चारों लोग जो है पुंछ के हैं और चारों को जो है हिरासत में ले लिया है Akhnoor Police ने। मैं मुबारकबाद दूंगा पुलिस को जिन्होंने इन चारों को उसी समय गिरफ्तार किया। धन्यवाद। राम राम।